Hello everyone, welcome back to the channel. और आज की इस वीडियो में हम करेंगे हमारा चैप्टर नंबर एट जो कि है source of business finance, class eleventh business studies हमने स्टार्ट की है, जिसके अंदर मैं आप लोगों को सात चैप्टर करा चुकी हूँ। और जो Sources Of Business Finance है, इस पे भी हम इंट्रोडक्शन ले चुके हैं कि भाई इसका मीनिंग क्या है, जिसमें हमने बात की थी different different sources of finance है। जब भी एक कंपनी है, जब उसको जो फाइनेंस है, जो पैसा मनी अगर वह रेज करना चाहती है, तो भी उसके पास क्या क्या सोर्सेज है। तो बेसिकली हमने बात की थी, अलग अलग बेसिस हमने लिए थे, on the basis of period हमने बात की थी, लॉन्ग टर्म, शॉर्ट टर्म और मीडियम टर्म सोर्सेज। इसी के साथ ही हमने बात की थी on the basis of generation, internal source of financing and external source of finance, ठीक है। और इसी के साथ ही हमने बात की थी on the basis of ownership, जिसमें हमने बात की है owners fund and borrowed fund. तो आज की इस वीडियो में जो डिफरेंट डिफरेंट हमने ये सोर्सेज लिए थे, जैसे इक्विटी शेयर कैपिटल है, प्रेफरेंस है, डिबेंचर्स है, हमारा कमर्शियल पेपर है, लोन फ्रॉम कमर्शियल बैंक्स है, ट्रेड क्रेडिट है, तो इन सबको हम डिटेल में देखेंगे। तो देखिए आज जो हम डिटेल में करेंगे, हम करेंगे इक्विटी शेयर्स क्या, प्रेफरेंस शेयर्स क्या, रिटेन अर्निंग क्या है। अगर मैं बात करती हूँ इक्विटी शेयर्स की, प्रेफरेंस की, रिटेन अर्निंग की, तो अगर मैं इसको लूँ on the basis of period, तो ये हमारे किसके अंदर आएगा, लॉन्ग टर्म सोर्स के अंदर आएगा। लेकिन वहीं पे अगर मैं बात करती हूँ इनकी किसके, on the basis of ownership, तो ये तीनों किसके अंदर आएगी, ओनर्स फंड के अंदर आएगी। और वहीं पे अगर हमारा बात करती हूँ on the basis of generation, तो ये हमारे किसके अंदर आएगा, इंटरनल सोर्स ऑफ फाइनेंसिंग। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। तो देखिए equity shares, equity shares basically हमारा क्या है, एक लॉन्ग टर्म फाइनेंस है। अगर मुझे एक लंबे टाइम के लिए एक परमानेंट सोर्स ऑफ अगर फाइनेंस चाहिए, तो मैं यहाँ पे किसको चूज करूंगी, इक्विटी शेयर्स को मैं चूज करूंगी। हमने बात की थी फॉर्मेशन ऑफ अ कंपनी की भी, किस तरह से हमने कंपनी उसको फॉर्म किया। कंपनी जब हमने बना ली थी तो फिर हमने बेसिकली कंपनी के अंदर बात की थी शेयर कैपिटल की। तो शेयर कैपिटल है जो कंपनी है उसकी जो कैपिटल है, कहीं ना कहीं वो कैपिटल है कहाँ से आई है, जनता से ही हमने ली है, पब्लिक से शेयर इशू करके। तो बेसिकली शेयर्स हमारा क्या है, इक्विटी शेयर्स में अगर मैं बात करूंगी तो शेयर्स हमारा क्या है, shares are the smallest units in which the share capital of a company is divided. जो एक कंपनी की शेयर कैपिटल है, जब हम उसको एक स्मॉलेस्ट यूनिट के अंदर डिवाइड करते हैं, तो जो वह स्मॉलेस्ट यूनिट है वो बेसिकली क्या कहलाती है, शेयर्स हमारी कहलाएगी। और उन्हीं शेयर्स को हम फिर क्या करते हैं, पब्लिक में इश्यू करते हैं और फिर पब्लिक से जो मनी है उसको हम रेज करते हैं, ठीक है। तो इक्विटी शेयर्स की अगर मैं बात करती हूँ तो जो पर्सन, जब हम इक्विटी शेयर्स इशू करते हैं तो इक्विटी शेयर्स आपका क्या है, एक परमानेंट सोर्स ऑफ कैपिटल है। और जो एक कंपनी के रियल ओनर है वो इक्विटी शेयर्स होल्डर ही कहलाते हैं। जिसके पास इक्विटी शेयर्स होगा वही कंपनी का रियल ओनर कहलाएगा। तो यहाँ पे फीचर्स में अगर हम आए इक्विटी शेयर्स के, तो ये हमारा क्या है, source of the permanent capital, ठीक है, कि भाई अगर परमानेंट कैपिटल मुझे चाहिए है जिसकी कि मेरे ऊपर कोई बर्डन नहीं रहेगा, कि मेरे ऊपर कोई दबाव नहीं बनाया जाएगा कि भाई इस कैपिटल को आपकी पेमेंट करनी है, ठीक है, तो उसके लिए मैं कहाँ पे जा सकती हूँ, इक्विटी शेयर से। इसी के साथ ही सेकंड फीचर्स है प्राइमरी रिस्क बियरर। तो देखिए जो इक्विटी शेयर होल्डर्स है वो हमारे क्या है, इक्विटी शेयर्स एक प्राइमरी रिस्क बियरर है। क्यों? क्योंकि देखिए अगर यहाँ पे कंपनी को अगर लॉस हुआ तो सबसे पहले बियर किसको करना पड़ेगा, इक्विटी शेयर होल्डर्स को। अगर कोई भी क्रेडिटर है, डिबेंचर्स है, ठीक है, अगर उनसे हमने पैसा ले रखा है तो भाई उनका तो फिक्स है, चाहे हमें प्रॉफिट हो या ना हो, इवन हमें लॉस भी है तो भी हमें जो इंटरेस्ट है उसकी पेमेंट करनी पड़ेगी। लेकिन इक्विटी शेयर्स हमारे ऐसे शेयर्स है, अगर कंपनी को प्रॉफिट हुआ तो ही उनको जो डिविडेंड है वो मिलेगा, और अगर कंपनी को लॉस हुआ तो उस केस में फिर उनको जो प्रॉफिट है, डिविडेंड है, उनको नहीं मिलेगा। इसलिए हमारे इक्विटी शेयर्स क्या है, प्राइमरी रिस्क बियरर। कंट्रोल की अगर मैं बात करती हूँ तो कहीं ना कहीं कंट्रोल है वो इक्विटी शेयर होल्डर्स के हाथ में ही है, क्योंकि इक्विटी शेयर होल्डर्स क्या है, वे हमारे रियल ओनर है, they have the voting right, उनके पास वोटिंग, वोटिंग राइट है। अब वोटिंग राइट है तो अपने वोटिंग राइट के बेस पे ही वे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर है उसको चूज कर सकते हैं। तो कहीं ना कहीं इक्विटी शेयर्स के पास क्या है, कंट्रोल। नेक्स्ट हमारा फीचर्स है हाई प्रॉफिट। हाई प्रॉफिट कैसे, तो देखिए जैसे कि मैंने क्या कहा अभी, जो हमारे इक्विटी शेयर्स होंगे उनको, आ, उनका जो प्रॉफिट, उनको जो डिविडेंड है वो न तो किसी फिक्स रेट से मिलता है और ना ही उनका कुछ भी फिक्स है कि भाई इन, इतना इनको डिविडेंड मिलेगा। जैसा जितना बिजनेस में प्रॉफिट होगा उसी के बेस पे उनको डिविडेंड मिलेगा। अगर हाई प्रॉफिट हुआ तो कहीं ना कहीं उनको फिर जो डिविडेंड है वो भी हाई मिलेगा, और अगर प्रॉफिट कम हुआ तो फिर डिविडेंड भी उनको कम मिलेगा। तो इसलिए नेक्स्ट फीचर्स हमारे क्या था, हाई प्रॉफिट। क्लेम, इसके बाद नेक्स्ट है claim over the residual income. Residual income का मतलब क्या है कि भाई बचा कुचा, ठीक है, सबको पेमेंट करने के बाद जिसका इंटरेस्ट हमें देना था इंटरेस्ट दे दिया, अ, हमने टैक्स देना था टैक्स भी पेमेंट कर दी, यहाँ तक कि जो प्रेफरेंस शेयर्स है उनकी भी हमने पेमेंट कर दी, उन सबको देने के बाद जो लास्ट में जो भी बचता है, जो भी प्रॉफिट बचेगा उस पर किसका राइट होगा, इक्विटी शेयर्स का। तो ये बेसिकली हमारा जो इक्विटी शेयर्स है उसके क्या हो जाएंगे, फीचर्स हमारे हो जाएंगे। नेक्स्ट हमारा प्रेफरेंस शेयर्स है। अब प्रेफरेंस शेयर्स बेसिकली क्या है, नाम से ही थोड़ा सा हमें पता चल रहा है कि भाई प्रेफरेंस मिलना, तो भाई ये जो प्रेफरेंस शेयर्स है, अ, ज-, अ, ये थोड़े से डरते हैं, ठीक है, ये बोलते हैं कि भी नहीं हमें तो एक फिक्स्ड रेट से, अ, फिक्स्ड रेट ऑफ रिटर्न है उससे हमें इंटरेस्ट चाहिए, और हमें जो इक्विटी शेयर्स है उनसे पहले अगर कल को जो कैपिटल अगर उसकी पेमेंट करनी पड़ी in the case of winding up, जैसे कंपनी हमारी बंद होगी, अगर उस केस में जो कंपनी है, अ, कंपनी बंद होने के केस में जो कैपिटल की रीपेमेंट की जाएगी, तो ये कहते हैं कि भाई हमें तो हमारा पैसा भी पहले दो, तो इसलिए इनका नाम क्या रखा गया, प्रेफरेंस। तो बेसिकली इनको जो प्रेफरेंस मिली है, किसके ऊपर प्रेफरेंस मिली है, जो इक्विटी शेयर्स है इनके ऊपर इनको प्रेफरेंस दी है। कैसे, देखिए, they are the दो shares who have preference over the payment of the dividend and repayment in case of the winding up. तो भाई इनको प्रेफरेंस मिली है कि भाई इनको जो डिविडेंड है वो भी पहले दिया जाएगा, डिविडेंड के टाइम भी इनको प्रेफरेंस मिलेगी, और इसी तरह जब रीपेमेंट होगी, ठीक है, उस टाइम भी इनको क्या मिलेगी, प्रेफरेंस इनको मिलेगी। They have the fixed rate of the return. और इसी के साथ ही जैसे इक्विटी शेयर्स थे उनके जो डिविडेंड थी उसकी जो रेट ऑफ रिटर्न है वो फिक्स नहीं थी, लेकिन जो प्रेफरेंस शेयर्स है इनकी जो रेट ऑफ रिटर्न है वो फिक्स रहेगी। तो यहीं से हमारे फीचर्स निकलेंगे। फीचर्स बेसिकली क्या निकला, फर्स्ट फीचर्स तो हमें यही निकला, फिक्स्ड रेट ऑफ रिटर्न हमारी रहेगी किस पर, प्रेफरेंस शेयर्स पर। तब जब भी आप प्रेफरेंस शेयर देखोगे तो हमेशा इस तरह से पाएगा, जो भी रेट है, जैसे एट परसेंट आपकी है तो एट परसेंट हम हमेशा ऐसे लिखते फिर एट परसेंट प्रेफरेंस शेयर्स या फिर टेन परसेंट प्रेफरेंस शेयर्स, तो भी जो भी रेट है ना वो इनके सामने मेंशन रहेगी। इट मीन्स इस रेट से इनको डिविडेंड है वो पे किया जाएगा। इसी के साथ ही नो वोटिंग राइट है, तो भाई अब इनके पास क्या है, जो प्रेफरेंस शेयर्स है उनके पास वोटिंग राइट नहीं होता। इक्विटी शेयर्स के पास वोटिंग राइट है बट इनके पास वोटिंग राइट नहीं है, तो कहीं ना कहीं इनके हाथ में कंट्रोल भी नहीं है। हाइब्रिड सिक्योरिटी, तो भाई हाइब्रिड सिक्योरिटी का मतलब क्या है, कुछ फीचर्स तो प्रेफरेंस शेयर्स में इक्विटी शेयर्स के हैं और कुछ फीचर्स यहाँ पे किसके, डिबेंचर्स के हैं, तो इस वजह से इसको क्या बोला जाता है, हाइब्रिड। या इक्विटी के हमारे यहाँ पे क्या प्रेफरेंस है कि भाई इनको भी डिविडेंड मिलता है, ठीक है, प्रॉफिट होगा तो इनको डिविडेंड मिलेगा, अदरवाइज इनको डिविडेंड नहीं मिलेगा। इस वजह से इनको हम कुछ ये फीचर्स हमारे किसका हुआ, इक्विटी शेयर्स का। डिबेंचर की अगर बात करती हूँ तो जिस तरह से डिबेंचर पर एक फिक्स रेट से हम इंटरेस्ट पे करते हैं तो सेम इनको भी एक फिक्स रेट से इंटरेस्ट पे की जाएगी, तो इस वजह से इसके अंदर एक फीचर्स किसका है, डिबेंचर्स का भी है। That's why it is called hybrid security, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा preference right of the repayment. Same बिल्कुल यहाँ पे जो मीनिंग है इसी में से हमने ये निकाल दिया कि भाई इनको एक preference right of the repayment in the case of winding up, ठीक है। वाइंडिंग अप अगर होगा तो वहां पे इनको प्रेफरेंस दी जाएगी रीपेमेंट में। तो ये हो गए हमारे किसके फीचर्स, प्रेफरेंस के। अब नेक्स्ट है हमारा रिटेन अर्निंग। तो रिटेन अर्निंग बेसिकली क्या है, रिटेन अर्निंग, अर्निंग का मतलब जो पैसा जो हमने कमाई की थी उसको हमने रिटेन कर लिया, रख लिया। It means use of the firm saving. Retain earning का मतलब क्या कि जो फर्म की सेविंग है उसी का हमने यूज कर लिया, ठीक है। या फिर हम इसको क्या बोलते हैं, सेल्फ फाइनेंसिंग, खुद से हमने फाइनेंस की है, या ploughing back of the profit भी हम इसको बोलते हैं। इसका अनदर नेम है, इसको याद रखना। तो रिटेन अर्निंग में हमारा बेसिकली क्या है कि जो बिजनेस है ना, जब भी उसको कुछ भी प्रॉफिट होगा ना, तो भी कोई भी बिजनेस है, कोई भी कंपनी है, वो सारा का सारा प्रॉफिट है ना वो अपने शेयर होल्डर्स में डिस्ट्रीब्यूट नहीं करती, उसका कुछ पार्ट है वो अपने पास रख लेती है। क्यों रखती है? इन केस इन फ्यूचर अगर हमें अपना बिजनेस और एक्सपेंड करना, अगर हम अपने बिजनेस की ग्रोथ करना चाहते हैं या कोई ऐसी अपॉर्चुनिटी हमारे सामने आए, उस अपॉर्चुनिटी को अगर हम लेना चाहते हैं तो उसके लिए जरूरी कि हमारे पास कुछ ना कुछ पैसा हो। वो कब पॉसिबल है? तब अगर हम कुछ पैसा पहले से बचा कर रखेंगे, ठीक है। तो वही बेसिकली हमारा क्या कहलाता है, रिटेन अर्निंग कहलाता है। क्या रिटेन अर्निंग का मतलब क्या है, it refers to the amount of the undistributed profit. तो भाई ये आपका इंपॉर्टेंट है, अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट। रिटेन अर्निंग का मतलब क्या है, अनडिस्ट्रीब्यूटेड जो प्रॉफिट है, जो प्रॉफिट हमने नहीं बांटा है, ठीक है, वही हमारे बेसिकली क्या है, रिटेन अर्निंग है। After making the payment of the dividend and the taxes, जो हमारा प्रॉफिट हुआ उसमें से हमने डिविडेंड दे दिया, हमने टैक्स दे दिया। फॉर एग्जाम्पल सौ रुपये का मुझे प्रॉफिट हुआ, सौ रुपये में से बीस रुपये तो मैंने टैक्स दे दिया, अब अस्सी बचे ना, अब अस्सी में से मैंने क्या किया भाई, तीस रुपये तीस रुपये मैंने डिविडेंड दे दिया। अब मेरे पास कितने रुपए बचे? पचास रुपये बचे। अब ये पचास रुपये है ना, ये हमारा कौन सा प्रॉफिट है? अनडिस्ट्रीब्यूटेड। इसको हमने डिस्ट्रीब्यूट नहीं किया, इसको एज इट इज हमने ऐसा कैसा हमने क्या अपने फर्म के अंदर रख लिया। हमने ये सोच लिया कि भाई कल को मुझे अपना जो बिजनेस है ना उसको एक्सपेंड करना है तो तब मुझे पैसे की रिक्वायरमेंट होगी, तो तब मैं इस पैसे को यूज कर लूंगी। तो ये जो अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट है यही बेसिकली मेरा क्या कहलाएगा, रिटेन अर्निंग, ठीक है। तो आ, आपको समझ में आ चुका होगा रिटेन अर्निंग का मतलब क्या है। तो अब फीचर्स की अगर हम बात करें तो रिटेन अर्निंग के फीचर्स हमारे क्या निकल के आए, permanent source of the fund, ये भी हमारे पास एक परमानेंट सोर्स ऑफ फंड है, ठीक है। फ्रीडम ऑफ यूज है कि भाई ये आपका पैसा अब ये पचास रुपये है, मैंने सबको दे दिया जिसका जो देना था, अब मेरे हाथ में पचास रुपये है, अब मैं बिल्कुल फ्री हूँ, इसका कैसे भी कहीं पे भी अच्छा सा इसका यूज कर सकती हूँ, ठीक है। ये जो फिफ्टी रुपीज़ है इस पर कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि भी कोई शेयर होल्डर्स आके मुझे बोलेगा कि भी तूने मेरा डिविडेंड नहीं दिया है, ये पचास रुपये मुझे दे, जी नहीं, हम उनका डिविडेंड हमने दे दिया है, टैक्स की हमने पेमेंट कर ली है, तो अब हम बिल्कुल फ्री है भी इसका जैसे भी जहाँ पे भी हम यूज कर सकते हैं। Low medium and the long term finance हम इसको बोलते हैं कि भी जो रिटेन अर्निंग है वो हमारे बेसिकली एक मीडियम या फिर एक लॉन्ग टर्म फाइनेंस है, एक लंबे टाइम तक हम उस पैसे को क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। इसी के साथ ही आप यहाँ पे बोल सकते हो कि भी ये एक सपोर्ट प्रोवाइड कराता है बिजनेस को। कल को अगर ऐसा कुछ हुआ, ठीक है, कल को कोई न्यू टेक्नोलॉजी आई या कोई ऐसी अपॉर्चुनिटी आई, अगर मेरे पास पैसा है तो भाई मैं उसको ले सकती थी, उस अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा उठा सकती थी। बट अगर मेरे पास पैसा नहीं होता तो वो अपॉर्चुनिटी मेरे हाथ से निकल जाती। तो इस वजह से कहीं ना कहीं एक फाइनेंस सपोर्ट है जो रिटेन अर्निंग है वो प्रोवाइड करेगी। और इसी के साथ ही रिस्की इन्वेस्टमेंट, अगर कोई इन्वेस्टमेंट ऐसा है जहाँ पे रिस्क है, ठीक है, तो रिस्क है, अब मैं कंफ्यूज हूँ कि भाई क्या करूँ, मैं इसमें पैसा लगाऊँ या नहीं लगाऊँ। अगर देखिए मेरे पास पैसा है ही नहीं तो फिर तो शायद मैं वहाँ पे नहीं लगाऊंगी पैसा, क्योंकि एक तो मेरे पास है नहीं, मुझे बोरो करना पड़ेगा, ठीक है, लोन मुझे लेना पड़ेगा, और ऊपर से वही रिस्की भी है, भी क्या पता फिर मुझे इससे बेनिफिट हो या ना हो। लेकिन वहीं पे अगर मेरे पास रिटेन अर्निंग है तो शायद मैं रिस्क है वो ले सकती हूँ, क्योंकि कम से कम ये है ना मुझे औरों को तो पैसा नहीं देना और उस किसी से उधार लेके तो मुझे यूज नहीं करना, भी मेरे पास है इसको मैं लगा के देख लेती हूँ, तो मे भी हो सकता है कि भी मुझे प्रॉफिट भी हो जाए। तो कहीं ना कहीं अगर रिटेन अर्निंग है तो आ, कोई इन्वेस्टमेंट अगर रिस्की है तो उसका भी मैं बेनिफिट यहाँ पे ले सकती हूँ। तो ये थे हमारे बेसिकली क्या ओनर्स फंड, या फिर हम इनको क्या बोल सकते हैं लॉन्ग टर्म फंड, और इसी के साथ ही हम इनको क्या बोल सकते हैं इंटरनल सोर्स ऑफ फाइनेंसिंग, जो कि हमने कंप्लीट किया। अब नेक्स्ट वीडियो में जो कि होगा हमारा बोरोड फंड, उसको करेंगे, उसको हम बोरोड फंड भी बोल सकते हैं, एक्सटर्नल सोर्स ऑफ फाइनेंस भी बोल सकते हैं, ठीक है, या फिर हमारा मीडियम या फिर जो short term source of finance है वो भी इसमें आ जाएगा। बेसिकली उसके अंदर हम क्या किस किस क्या क्या करेंगे हम, जैसे कि हमारा ट्रेड क्रेडिट है या फिर डिवेंचर है हमारा, ठीक है, हमने बैंक से लोन ले लिया, इनके क्या फीचर्स रहेंगे, तो ये सब वो कि हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को आज का टॉपिक है वो अच्छे से समझ में आया है। अगर आपको अच्छे से समझ आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। किसी का कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, मैं रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करूंगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। All the best, thank you.